हेलो गाइस, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel GS from basics में। और आज हम लेके आए हैं daily current affair 31 मई 2022 के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, और साथ ही हम बात करेंगे जितने भी हमारे इंपॉर्टेंट फैक्ट्स होंगे। तो चलिए शुरू करते हैं हमारी आज की वीडियो। तो आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, प्रतिवर्ष विश्व मासिक धर्म स्वच्छता दिवस का आयोजन कब किया जाता है? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए। ऑप्शन ए हमारा है 28 मई। तो 28 मई के दिन विश्व मासिक धर्म स्वच्छता दिवस का आयोजन किया जाता है। तो इसका आयोजन इसलिए किया जाता है क्योंकि जो हमारी छोटी बच्चियां होती हैं उन्हें सैनिटरी पैड के बारे में अवेयर करने के लिए इसे मनाया जाता है। और इसकी जो शुरुआत की गई थी, इसकी शुरुआत की गई थी 2013 से। तो 2013 से इसकी शुरुआत की गई थी। और अगर बात आती है फीमेल में एक हार्मोन होता है, तो फीमेल में हार्मोन कौन सा होता है? प्रोजेस्ट्रॉन। तो प्रोजेस्ट्रॉन जो हार्मोन होता है वो हमारा किसमें पाया जाता है? फीमेल में। और अगर बात आती है नर हार्मोन कौन सा होता है, तो वो होता है टेस्टोस्टेरोन। तो टेस्टोस्टेरोन जो हार्मोन होता है ये हमारा मेल में पाया जाता है और प्रोजेस्ट्रॉन हमारा फीमेल में पाया जाता है। ये भी आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट है हमारा अगला क्वेश्चन, हाल ही में कहां पर राष्ट्रीय खनिज कांग्रेस का आयोजन किया गया? तो राष्ट्रीय खनिज कांग्रेस का जो आयोजन किया गया ये हमारा किया गया है भुवनेश्वर में। और भुवनेश्वर कहाँ है? ये है हमारा उड़ीसा में। और अगर देखा जाए उड़ीसा में ही अभी हमारा जो हॉकी विश्व कप होने वाला है, तो हॉकी का वर्ल्ड कप उड़ीसा में ही होगा। और इसके अलावा अगर बात आती है उड़ीसा में एक बड़ा ही फेमस मंदिर है कोणार्क का। तो कोणार्क का जो सूर्य मंदिर है वो बड़ा ही फेमस है। और ये अगर देखा जाए तो सूर्य भगवान का ये मंदिर है, इसे ब्लैक पगोड़ा भी कहा जाता है। और ये भारत का एकमात्र ऐसा मंदिर है जो पूर्णतः सौर ऊर्जा पर आधारित मंदिर है। तो ये भी हमें ध्यान रखना है। नेक्स्ट है हमारा अगला क्वेश्चन, हाल ही में वैज्ञानिकों ने किस राज्य में बंदर की एक प्रजाति सेला मकाक की खोज की है? अब यहाँ पर बंदर की एक नई प्रजाति मिली है। कौन सी प्रजाति मिली है? सेला मकाक। और ये किसकी प्रजाति है? बंदर की है। अब सेला अगर देखा जाए, आपको सेला से याद आएगा, एक है हमारी सेला सुरंग। अब सेला सुरंग जो है, सेला सुरंग वो किस राज्य में है? तो वो थे अरुणाचल। और वहीं पर इस बंदर की प्रजाति मिली है, सेला सुरंग के नाम पर इस बंदर की प्रजाति का नाम रखा गया सेला। तो सेला मकाक जो मिला है वो हमारा कहाँ मिला है? अरुणाचल प्रदेश में। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी अरुणाचल प्रदेश। और अरुणाचल प्रदेश में हमारा एक दर्रा है बोमडिला दर्रा, तो ये भी हमारा अरुणाचल प्रदेश में है। और एक हमारा बात आती है नामदफा नेशनल पार्क, तो ये भी कहाँ है? हमारा अरुणाचल प्रदेश में है। और ये जो हमारा बंदर है ये किसके द्वारा खोजा गया है? तो ये खोजा गया जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के द्वारा। इसका मुख्यालय कोलकाता में है और इसकी पहली महिला अध्यक्ष कौन है? धृति बनर्जी। इनका नाम भी आपको याद रखना है।
नेक्स्ट है हमारा अगला क्वेश्चन, हाल ही में शुरू हुआ सत्रहवां मुंबई अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव में किस देश को कंट्री ऑफ फोकस बनाया गया है? तो अभी हमारा अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव हो रहा है मुंबई में, और ये कौन से नंबर का है? ये है सत्रहवें नंबर का। इसमें एक देश को बनाया गया है कंट्री ऑफ फोकस, और वो किसे बनाया गया है? तो ये बनाया गया है बांग्लादेश को। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन डी, बांग्लादेश। अगर बात आती है जो भी इसमें हमारी सर्वश्रेष्ठ फिल्म मिल, होगी तो उसे दिया जाएगा एक गोल्डन शंख। जो भी सर्वश्रेष्ठ फिल्म होगी उसे मिलेगा एक तो गोल्डन शंख, और साथ ही अगर देखा जाए तो उसे मिलेंगे दस लाख रुपए फिल्म को। और साथ ही अगर बात आती है बांग्लादेश के साथ अभी युद्धाभ्यास हमारे चल रहे थे, कौन कौन से? एक तो था हमारा संप्रीति, दूसरा था बोंगो सागर और तीसरा था कारपेट। तो ये तीनों हमारे युद्धाभ्यास जो चल रहे थे नौसेना के, ये किसके साथ में थे? ये बांग्लादेश के साथ थे। और अगर बात आती है जो हमारा चौरानवेवां ऑस्कर अवार्ड है वो किसे, कौन सी फिल्म को मिला है? तो कोडा फिल्म को मिला है। और कौन से एक्टर को मिला है? विल स्मिथ को मिला है। और अगर बात आती है भारत में दादा साहब फाल्के पुरस्कार जो बेस्ट एक्टर हैं वो कौन है? रणवीर सिंह। और जो बेस्ट एक्ट्रेस हैं वो कौन है? कृति सेनन। तो ये भी हमें ध्यान रखना है। नेक्स्ट है हमारा अगला क्वेश्चन, हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने कहां पर दुनिया के पहले नैनो यूरिया तरल संयंत्र का उद्घाटन किया है? अब बात आती है पहला नैनो यूरिया तरल संयंत्र, एक फैक्ट्री लगी है जिसमें नैनो यूरिया बनाया जाएगा, वो भी तरल रूप से यानी लिक्विड फॉर्म में, और ये दुनिया की पहली ऐसी है। और अगर बात आती है पहली वर्ड तो नैनो, जो नैनो शब्द होता है, नैनो का मतलब क्या होता है? तो टेन की पावर माइनस नाइन होता है नैनो। और अगर बात आती है यूरिया की, तो यूरिया के जो जनक माने जाते हैं या यूरिया को किसने बनाया, तो यूरिया को अगर देखा जाए तो ये बनाया है वोलर ने। तो वोलर इसके निर्माण करता है यूरिया के। और अगर बात आती है ये जो संयंत्र लगा रहा है, ये संयंत्र लगा कौन रहा है? तो ये लगा रहा है इफ्को, इफ्को लगा रहा है। और अगर बात आती है इफ्को हमारा जो लगा रहा है, तो इफ्को की स्थापना कब हुई है? इफ्को की जो स्थापना हुई है, ये हमारी स्थापना हमारी अगर देखा जाए, स्थापना हमारी इफ्को को काफी पहले बनाया गया था। और अगर देखा जाए ये जो तरल संयंत्र बना है, ये तरल संयंत्र कहाँ बना है? ये बना है हमारा कलोल, और कलोल हमारा कहाँ पर है? गुजरात में है। तो ये भी हमें ध्यान रखना है। तो अगर बात आती है नेक्स्ट हमारा अगला क्वेश्चन है, हाल ही में भारतीय नौसेना के गोदावरी श्रेणी के निर्देशित मिसाइल पोत आईएनएस गोमती को कहां पर सेवा मुक्त किया गया है? तो एक हमारा भारतीय नौसेना का जहाज है जो गोदावरी श्रेणी का है, जिस पर मिसाइल, जो कि मिसाइल पोत है आईएनएस गोमती, और गोमती इसका नाम पड़ा है गोमती नदी के नाम पर। इसे कर दिया गया है रिटायर। और कितने साल बाद किया गया है? इसे किया गया है चौंतीस साल बाद रिटायर, क्योंकि इसे जब रखा गया था तो इसे रखा गया था उन्नीस सौ अट्ठासी में, और अब अगर देखा जाए तो अब चल रहा है हमारा दो हज़ार बाईस, और कितने साल हो गए? तो चौंतीस साल बाद इसे सेवा मुक्त कर दिया गया, यानी रिटायर कर दिया गया। और कहाँ पर किया गया? ये किया गया है मुंबई में। तो इसका सही आंसर है मुंबई। नेक्स्ट है हमारा अगला क्वेश्चन, हाल ही में किस राज्य सरकार ने समान सिविल संहिता को लागू करने के लिए सेवानिवृत्त सर्वोच्च न्यायालय जस्टिस रंजना देसाई की अध्यक्षता में मसौदा समिति का गठन किया है? अब बात आती है समान सिविल संहिता। तो अगर देखा जाए हमारा समान सिविल संहिता किस राज्य में लागू है, तो ये अगर देखें तो गोवा में लागू है। इसके अलावा दूसरा एक राज्य जिसने इसकी बात करी है तो वो है उत्तराखंड, और उत्तराखंड ने ही एक सेवानिवृत्त हमारी सर्वोच्च न्यायालय की जस्टिस है रंजना देसाई, उनकी अध्यक्षता में एक समिति बनाई है। तो ये किस राज्य में बनाई है? उत्तराखंड ने बनाई है। और उत्तराखंड के जो वर्तमान में सीएम है वो है पुष्कर धामी। तो उन्होंने रंजना देसाई की अध्यक्षता में मसौदा समिति बनाई है, किसके लिए? सिविल संहिता लागू करने के लिए। नेक्स्ट है हमारा अगला क्वेश्चन, हाल ही में किस भारतीय को अंतर्राष्ट्रीय मुक्केबाजी संघ एथलीट समिति का अध्यक्ष चुना गया है? तो बात आती है भारतीय बने हैं और वो भी अंतर्राष्ट्रीय मुक्केबाजी संघ एथलीट समिति के अध्यक्ष। तो ये कौन बने हैं? ये बनी है हमारी लवलीना बोरगोहेन। और ये किस राज्य की हैं? तो ये असम राज्य की हैं, ये भी आपको ध्यान रखना है। और ये किससे संबंधित है? तो ये हमारी जो संबंधित है मुक्केबाजी से संबंधित है और इन्होंने टोक्यो ओलंपिक में ब्रॉन्ज मेडल भी जीता था। तो ये तो बनी है हमारी अध्यक्ष। इसके अलावा एक नाम और आता है, तो यहाँ पर एक नाम हमारा दूसरा नाम आता है शिव थापा। शिव थापा को भी शामिल किया गया है, इन्हें शामिल किया गया है हमारा सदस्य के रूप में। तो यहाँ इस समिति के सदस्य के रूप में किसे बनाया गया है? तो यहाँ शिव थापा को, और अगर अध्यक्ष की बात आती है तो लवलीना बोरगोहेन को अध्यक्ष बनाया गया है। नेक्स्ट हमारा अगला क्वेश्चन, आईएसएसएफ जूनियर विश्व कप 2022 में कौन सा देश पदक तालिका में शीर्ष पर रहा? अगर बात आती है आईएसएसएफ की, तो इंटरनेशनल शूटिंग स्पोर्ट्स फेडरेशन, इसका जूनियर विश्व कप 2022 हुआ है, इसमें कौन सा देश शीर्ष पर रहा है जो पदक तालिका में है? तो इस ये अगर देखा जाए ये विश्व कप हुआ कहाँ, तो ये विश्व कप हुआ है जर्मनी में। और जर्मनी में कहाँ हुआ है? तो जर्मनी में एक जगह है सुहल, तो सुहल में ये हुआ है। और यहाँ अगर देखा जाए इसका जो नेतृत्व क्या है, इसका नेतृत्व करता कौन है? इसके नेतृत्व करता है सौरभ चौधरी। एक तो नाम आता है हमारा सौरभ चौधरी का और दूसरा नाम आता है हमारा मनु भाकर का। तो ये दोनों नाम इंपॉर्टेंट है, सौरभ चौधरी और मनु भाकर। और अगर बात आती है इसमें पदक तालिका पर शीर्ष पर कौन है, तो वो हमारा देश है, हमारा देश है भारत। और भारत ने कितने पदक जीते हैं? तो भारत ने तेरह पदक जीते हैं। तो ये भी हमें ध्यान रखना है। नेक्स्ट है हमारा अगला क्वेश्चन, हाल ही में तीसरा ग्लोबल ऑर्गेनिक एक्सपो 2022 कहाँ आयोजित किया जाएगा? तो अगर बात आती है ऑर्गेनिक रूप से, तो ऑर्गेनिक मतलब बात आ रही है जैविक रूप से। तो जैविक खेती अगर देखा जाए, भारत इस समय जैविक खेती पर बड़ा ही फोकस कर रहा है। और भारत का जो पहला जैविक राज्य है, पहला जैविक राज्य अगर देखा जाए तो कौन सा है? वो है हमारा सिक्किम। और अगर बात आती है भारत का पहला केंद्र शासित प्रदेश जो कि जैविक राज्य है, तो भारत का पहला जैविक केंद्र शासित राज्य कौन सा है? तो वो आपको याद रखना है लक्षद्वीप। और अगर बात आती है देश कौन सा है जैविक, तो वो है क्यूबा। तो राज्य है हमारा सिक्किम, केंद्र शासित प्रदेश है हमारा लक्षद्वीप, और अगर बात आती है देश है हमारा क्यूबा। तो ये सभी जैविक खेती करते हैं। अब बात आती है तीसरा ग्लोबल ऑर्गेनिक एक्सपो 2022 कहाँ आयोजित हो रहा है? तो ये जो आयोजित किया जा रहा है ये किया जा रहा है दिल्ली में। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन डी दिल्ली में। और जैविक खेती को बढ़ावा देने के लिए इसका आयोजन किया जा रहा है। नेक्स्ट है हमारा अगला क्वेश्चन। हमारी लास्ट वीडियो, ये तो थे हमारे सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, और अब हम देखते हैं हमारा जो पिछली वीडियो में हमने सवाल पूछा था उसका आंसर क्या है। तो भारत में ड्रोन महोत्सव कहाँ आयोजित किया जा रहा है? इसका सही आंसर था दिल्ली। और नेक्स्ट है हमारा आज का सवाल। तो आज का सवाल है हमारा, हाल ही में डाक विभाग और इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक की आरोहण 4.0 नामक बैठक कहाँ शुरू हुई? तो इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। और आज की वीडियो की PDF File आप उसकी हमारी प्रैक्टिस फाइल जो है हमारे telegram ग्रुप या Whatsapp Group से भी ज्वाइन कर सकते हैं, और साथ ही साथ हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी इसका लिंक दिया हुआ है, आप वहां से भी डाउनलोड कर सकते हैं। और अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you guys.